हेलो एवरीवन, सो डिस्कस करेंगे animal behaviour आज से। animal behaviour के बेसिक चीजें आज डिस्कस करेंगे, एडवांस्ड animal behaviour कल डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं डेफिनेशन की। behaviour क्या होता है? behaviour का मतलब होता है एक ऐसा तरीका जिसमें कोई ऑर्गेनिज्म किसी स्टिमुलस को रेस्पॉन्ड करता है, उसे behaviour कहते हैं। स्टिमुली क्या होता है? स्टिमुली कोई भी ऐसी चीज, कोई ऐसा फैक्टर जो किसी ऑर्गेनिज्म को किसी भी वे में इंड्यूस करे। जैसे यदि मैं आपका नाम पुकारूं तो मेरी आवाज आपके लिए स्टिमुलस होगी। आप कैसे बिहेव करेंगे ये इस बात पे डिपेंड करेगा कि मैंने कैसे पुकारा है। अगर एकदम रिलैक्स वे में आपका नाम लिया जाए तो आप अलग तरीके से रिस्पॉन्ड करेंगे। अगर मैं खुद बहुत घबराया हुआ हूं और मैंने घबराहट में आपका नाम लिया है तो आप अलग तरीके से रेस्पॉन्ड करेंगे। मैंने बहुत चिल्ला करके आपका नाम लिया है, मुझे गुस्सा आ रहा है, तो आपका behaviour अलग होगा। कहने का मतलब ये है कि स्टिमुलस किस इंटेंसिटी का है, कितने ड्यूरेशन का है, उस पे डिपेंड करेगा कि सामने वाला कैसे रेस्पॉन्ड करेगा। अगर आपको किसी भी चीज की स्मेल आती है तो आपका behaviour कैसा होगा? अच्छी स्मेल आ रही है, खराब स्मेल आ रही है। तो behaviour का मतलब होता है कि कोई ऑर्गेनिज्म कैसे रेस्पॉन्ड करेगा किसी भी गिवन कंडीशन में या किसी गिवन स्टिमुलस के लिए, उसे behaviour कहते हैं। अब ये जो behaviour होता है उसके दो रीजन होते हैं, एक होता है प्रॉक्सिमेट रीजन, एक होता है अल्टीमेट रीजन। जो प्रॉक्सिमेट कॉज होता है इसे कहते हैं इमीडिएट कॉज, इमीडिएट कॉज। और जो अल्टीमेट कॉज होता है इसे कहते हैं एवोल्यूशनरी कॉज, एवोल्यूशनरी कॉज। अब समझिए प्रॉक्सिमेट और अल्टीमेट में क्या डिफरेंस है। इमीडिएट कॉज का मतलब होता है कि जब आपको ये सोचने समझने का भी मौका ना मिले और आप बिहेव कर जाएं, इसे कहते हैं प्रॉक्सिमेट कॉज। जैसे आपके हाथ पर कोई पिन चुभती है तो आपका रिएक्शन कैसा होगा? जैसे ही हमारा हाथ किसी गर्म चीज से छू जाता है, टच कर जाता है, तो हमारा रिएक्शन क्या होगा? अचानक से पीछे से आके कोई हमें जोर से चिल्ला दे तो हमारा रिएक्शन क्या हो जाएगा? इसे कहते हैं प्रॉक्सिमेट कॉज। मतलब जैसे ही स्टिमुलस मिलता है, बिना सोचे समझे हमसे behaviour हो जाता है, उसे कहते हैं प्रॉक्सिमेट। अब इसके पीछे जो क्वेश्चन है वो है कैसे ये हुआ, तो हुआ कैसे? तो इसके पीछे क्या रीजन आएगा? जैसे ही मान लीजिए कोई पिन है, वो हमारे हाथ को टच करती है, तो हमारे नर्व सिस्टम है उससे सिग्नल प्रोड्यूस होते हैं और इस नर्व सिस्टम से सिग्नल ब्रेन को चले जाते हैं और जो ब्रेन है वो हमें कहता है हाथ हटा लीजिए, और हम अचानक से हाथ हटाते हैं। चाहे भले ही हमारा हाथ किसी दूसरी चीज के टकरा जाए, एक बार तो अचानक से हटा लेंगे। That is known as proximate cause. दूसरा अल्टीमेट कॉज होता है जिसे इवोल्यूशनरी कॉज कहते हैं। इवोल्यूशनरी कॉज का मतलब होता है जब कोई behaviour सोच समझ के किया जाए, जिस behaviour के पीछे हमारा सर्वाइवल या हमारा रिप्रोडक्शन जुड़ा हो, यानी फिटनेस जुड़ी हो, वैसे behaviour को कहते हैं इवोल्यूशनरी behaviour, और इस कॉज को कहते हैं एवोल्यूशनरी या अल्टीमेट कॉज। जैसे, जैसे कोई बर्ड है और ये बर्ड सिंगिंग करता है, बर्ड सिंगिंग इसलिए कर रहा है क्योंकि इसे अपनी टेरिटरी मेंटेन करनी है। टेरिटरी मेंटेन करेगा तो जिंदा बचेगा, इसके सारे रिसोर्सेज के ऊपर इसी बर्ड का अधिकार होगा। तो ये बर्ड सिंगिंग क्यों कर रहा है? ये सोच समझ के जानबूझ के सिंगिंग कर रहा है। अगर ये सिंगिंग करेगा तो इसकी सिंगिंग से इसके सर्वाइवल के चांस बढ़ेंगे। जैसे ब्रीडिंग सीजन के अंदर कोई ऑर्गेनिज्म, कोई बर्ड है, वो डांस करता है तो वो मैटिंग पार्टनर के लिए डांस कर रहा है, यहां पर उसके रिप्रोडक्शन के चांस बढ़ जाते हैं। ऐसे behaviour कहलाते हैं एवोल्यूशनरी behaviour, जहां पर behaviour सोच समझ के एक प्लान्ड वे में किया जाता है। प्रॉक्सिमेट में कोई प्लानिंग नहीं थी।
गरम चीज को हाथ टच किया, हमारी कोई प्लानिंग नहीं थी कि हम हाथ कैसे हटाएंगे, बस हटा लेंगे। और एवोल्यूशनरी में प्लानिंग के साथ behaviour किया जाता है। दूसरी चीज, एक बहुत बड़े वैज्ञानिक रहे हैं behaviour science में, निकोलास टिनबर्जन। निकोलास टिनबर्जन ने कहा कि जब कभी भी आप किसी स्पीसीज का behaviour स्टडी करना चाहें तो चार क्वेश्चंस हैं, उनके आंसर जरूर निकालें। चार क्वेश्चंस हैं। चार क्वेश्चंस में से पहला क्वेश्चन है एम ऑफ behaviour. अगर आप behaviour पढ़ना चाहते हैं तो ये जानें कि उस behaviour का एम क्या है, क्यों वो behaviour किया जा रहा है, क्या वो behaviour कोई फूड के लिए किया जा रहा है, या वो behaviour रिप्रोडक्शन के लिए किया जा रहा है, या वो behaviour सर्वाइवल के लिए किया जा रहा है, क्या रीजन है उस behaviour के पीछे। इन्हीं तीन में से कोई ना कोई रीजन होगा मेनली तो, ठीक है। जब आपको उस behaviour का पता लग जाए तो आपका दूसरा टास्क है आप ये पता करें कि उस behaviour के पीछे की मैकेनिज्म क्या है। मैकेनिज्म क्या है, इसका मतलब ये हुआ कि जब कोई सिग्नल मिलता है तो वो सिग्नल को कौन रिसीव कर रहा है, उस सिग्नल का रिसेप्टर क्या है, उस रिसेप्टर के बाद में आगे कौन सा पैटर्न या कौन सा मॉलिक्यूल एक्टिवेट हो रहा है और ऑर्गेनिज्म कैसे बिहेव कर रहा है। मतलब एक मैकेनिज्म होती है ना, सिग्नल आया, हो सकता है कई बार सिग्नल जो है वो आंखों के द्वारा रिसीव किया जाता है, जैसे लाइट सिग्नल्स होते हैं तो लाइट है वो हमारी आंखों से पेनिट्रेट होती है और अंदर जाकर के ब्रेन को स्टिमुलेट करती है। कभी-कभी हो सकता है बॉडी की स्किन है उससे behaviour, उससे सिग्नल को रिसीव किया जाएगा, कुछ टेम्परेचर वगैरह। तो कैसे मैकेनिज्म में एक behaviour हो रहा है। Then तीसरा जो टास्क रहेगा हमारे पास में behaviour स्टडी करने का, वो रहेगा डेवलपमेंट ऑफ behaviour.
वो behaviour आया कहां से? तो इसमें दो ऑप्शन, तीन ऑप्शन होते हैं। पहला ऑप्शन है कि वो behaviour इनहेरिटेड behaviour है। इनहेरिटेड behaviour, इनहेरिटेड behaviour का मतलब जहां पर आपको सिखाने की जरूरत नहीं पड़ती है किसी को, अपने आप सीख जाते हैं, ऐसे behaviour. ऐसे behaviour मोस्टली आपको कहां मिलेंगे? जहां पर सर्वाइवल के लिए सेकंड चांस ना मिलता हो, वहां पर। जैसे इंसेक्ट्स में जो पेरेंट्स होते हैं वो पेरेंट्स रिप्रोडक्शन करने के बाद मर जाते हैं, फिर उनकी जो प्रोजेनीज होती है वो प्रोजेनी को सिखाने वाला कोई नहीं है, तो इनमें behaviour इनहेरिटेड होते हैं। जैसे स्पाइडर है, मकड़ियां जाले बनाती हैं, उन्हें जाले बनाना कोई नहीं सिखाता। एक जाला बनाने में इतने मूव्स होते हैं, इतने पैटर्न्स होते हैं कि यदि सिखाने के लिए बैठा जाए तो एक स्पाइडर की लाइफ कम पड़ जाएगी। सिखाता कोई नहीं है, उनको आता है ये चीज। जब कभी भी कोई बर्ड है, बेबी बर्ड है, वो अपने घोंसले से बाहर निकलता है तो अपने विंग्स को खोल के फड़फड़ाता है। ये इसे कोई नहीं सिखाता, क्योंकि अगर उसने ऐसा नहीं किया तो शायद वो नीचे गिर के मर भी सकता है। ये चीज उसमें पहले से फिक्स होती है, इनहेरिटेड होती है। दूसरे टाइप के behaviour होते हैं, वो होते हैं लर्न behaviour. लर्न behaviour नाम से स्पष्ट है, जो सिखाने की जरूरत पड़ती है। जैसे कर्टशिप डांस है, कर्टशिप सिंगिंग है। जब एडल्ट मेल्स डांस कर रहे होते हैं तो उनको जो यंगर मेल्स हैं वो देखते हैं और वो देखकर उनसे सीखते हैं, फिर वो परफॉर्म करते हैं। मंकीज के अंदर ऐसा बहुत सारा behaviour होता है जो देखा देखी करके सीखा जाता है, तो वो लर्न behaviour है। और एक होता है mixed behaviour. Mixed behaviour, mixed behaviour ऐसा behaviour जहां पर कुछ पार्ट सीखना पड़ता है, कुछ पार्ट इनहेरिटेड होता है। जैसे एग्जांपल समझिए कि कोई भी लैंग्वेज सीखना है, एक बच्चा पैदा होता है तो बच्चे को आवाज प्रोड्यूस करना तो आता है, वो रोता है तो आवाज प्रोड्यूस कर सकता है, पर वो इंग्लिश बोलेगा, हिंदी बोलेगा, वो मारवाड़ी बोलेगा, वो पंजाबी बोलेगा, ये उसे सीखने की जरूरत पड़ेगी।
उसे आवाज निकालना आता है, दैट इज इनहेरिटेड। अगर उसके वोकल कॉर्ड सही है तो उससे आवाज प्रोड्यूस हो जाएगी, पर वो क्या बोलेगा वो सीखना पड़ेगा। तो ये मिक्स्ड टाइप का behaviour कहलाता है। अब इसके बाद में चौथा जो पॉइंट आता है वो आता है evolution of behaviour. Evolution of behaviour का मतलब है कि वो behaviour क्यों इवॉल्व हुआ, उस behaviour के पीछे क्या कॉस्ट है, उस behaviour के पीछे क्या बेनिफिट है, और अगर वो behaviour परफॉर्म नहीं किया गया, if that behaviour is not performed, अगर behaviour परफॉर्म नहीं किया गया, देन व्हाट माइट हैपन, क्या हो सकता है, क्या बुरा हो सकता है यदि कोई behaviour परफॉर्म ना किया जाए तो। जैसे एक शिकार है और शिकारी उसे देख रहा है। अब शिकारी का behaviour ये है कि वो उसे सही तरीके से कैप्चर करे। मतलब जैसे टाइगर है या लायन है तो वो क्या करते हैं, वो अपने शिकार की गर्दन के अंदर अपने दांत जो है वो गड़ा देते हैं। ये है उनके शिकार करने का behaviour. अब यदि कोई शेर अपने शिकार के सामने चला जाए और उसे अपने पंजों से मारता रहे, खाली थपकियाँ मारता रहे, तो ये तो उसका सही behaviour नहीं है। और अगर वो ऐसा करेगा तो शिकार तो आराम से बच के भाग जाएगा, तो शेर मर सकता है क्योंकि उसे फूड नहीं मिलेगा। तो सही behaviour यदि परफॉर्म ना किया जाए तो उसकी क्या कॉस्ट हो सकती है, और सही behaviour परफॉर्म किया जाए तो उसके क्या बेनिफिट होंगे। ये होता है चौथा हमारा सवाल। तो जब हमें किसी भी स्पीसीज में behaviour स्टडी करना हो तो हमारा मकसद ये रहना चाहिए कि हम इन चार सवालों के जवाब निकालें। ठीक है, ये बात। आगे बढ़ते हैं अपन नेक्स्ट पॉइंट के ऊपर। नेक्स्ट डिस्कस करते हैं अपन टाइप्स ऑफ behaviour. जैसा मैंने आपको बोला कि दो टाइप के behaviour होते हैं, एक लर्न behaviour जिसे इनेट behaviour कह सकते हैं, और दूसरा होता है, सॉरी, एक होता है इनहेरिटेड behaviour जिसे इनेट behaviour कह सकते हैं, और दूसरा होता है लर्न behaviour. यहाँ पे किसी टाइप के एक्सपीरियंस की जरूरत नहीं है, नो एक्सपीरियंस नीडेड, कोई एक्सपीरियंस नहीं चाहिए। और यहाँ पर एक्सपीरियंस की जरूरत होती है।
एक्सपीरियंस नीडेड। जब तक एक्सपीरियंस नहीं होगा प्रॉपर behaviour नहीं मिलेगा। तो ये तो हो गए दो टाइप behaviour के। फिर इसके बाद में इनके एग्जाम्पल्स हैं, एग्जाम्पल्स की बात करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे इनेट बिहेवियर्स की। इनेट behaviour तीन टाइप के होते हैं। पहला इनेट behaviour है, इसे कहते हैं रिफ्लेक्स। रिफ्लेक्स का मतलब होता है automatic response to a stimulus. जैसे कोई हॉट चीज है, कुछ भी हॉट थिंग है, कुछ भी, उसको हाथ टच कर जाए। जैसे कोई पिन है उसके ऊपर हाथ टच कर जाए। जैसे कि मान लीजिए कोई चीज हमारी आंखों की तरफ आती है और अचानक से हमारी पलकें बंद हो जाती हैं। कभी-कभी कोई चीज आती है अचानक से हमारे हाथ ऊपर हो जाता है उस चीज के पकड़ने के लिए या हमें बचाने के लिए। That type of behaviours are known as reflex behaviour, automatic response है। दूसरे तरीके का इनेट behaviour है टैक्सिस। टैक्सिस का मतलब होता है मूवमेंट, या तो टुवर्ड्स या फिर उससे दूर। जैसे कि लाइट है और कोई छोटा ऑर्गेनिज्म है, वो लाइट से दूर भागना चाहता है, उसे लाइट पसंद नहीं है। जैसे ही लाइट आएगी वो अपने आप दूर चला जाएगा। इसे कहते हैं टैक्सिस। कोई केमिकल है, उस केमिकल से या तो दूर भागेंगे या उसके पास में जाएंगे। जैसे सपोज करिए कि कोई टाइगर होता है, वो अपनी टेरिटरी मेंटेन करने के लिए क्या करता है, यूरिनेशन करता है, वो यूरिन सीक्रेट करता है। दूसरे टाइगर्स उसके यूरिन की स्मेल से दूर चले जाएंगे, पर जो फीमेल्स है वो यूरिन की तरफ अट्रैक्ट होती है, इसलिए या तो उस पर्टिकुलर स्टिमुलस से दूर चला जाया और या फिर उस स्टिमुलस की तरफ आएगा। इसे कहते हैं टैक्सिस। और एक होता है कॉम्प्लेक्स behaviour जिसे कहते हैं fixed action pattern, FAP. Fixed action pattern या फैप क्या कहलाता है, क्या होता है, बहुत आसान है ये तो समझिए। मान लीजिए कि एक ऐसा इंसान है जिसको सपोज करो कि सुबह एक जगह से दूसरी जगह जाना होता है। मान लीजिए कि वो अपने घर से अपने ऑफिस जाता है।
उसे रोज ऑफिस से कॉल आता है कि भाई आज ऑफिस आ जाओ, तो वो अपने घर से ऑफिस के लिए निकलता है। पर उसका behaviour ये है कि जब वो घर से ऑफिस के लिए निकलता है तो वो रास्ते में दस ऐसे लोग हैं जिनसे हाय हेलो करके जाएगा। ये उसका behaviour है, एक बार मान लीजिए, ठीक है। तो अब आप समझिए कि ऑफिस से जो कॉल आ रहा है वो उसके लिए स्टिमुलस है, और जैसे ही उसे वो स्टिमुलस मिलेगा कि अब आप ऑफिस आ जाइए, तो वो रास्ते में दस लोगों से हैंडशेक करेगा, उनको हेलो करते हुए आएगा। ये उसका behaviour है। अब एक दिन क्या होता है कि उसके ऑफिस से फोन आता है कि आप ऑफिस आ जाइए, और वो फोन रख देते हैं। दो सेकंड बाद में वापस फोन आता है कि आज ऑफिस मत आइए, कैंसल, आपकी छुट्टी है। पर फिर भी वो इंसान को जो पहला स्टिमुलस मिला है उसकी कमांड को पूरी करने के लिए वो ऑफिस निकलेगा, वो दस लोगों से हैंडशेक करेगा, ऑफिस पहुंचेगा, हो सकता है वहां उसे ऑफिस बंद मिले, वो वापस आ जाए। पर एक बार यदि स्टिमुलस मिल जाए तो पूरा behaviour परफॉर्म करना है, यह कहलाता है फैप। एक complex sequence of behaviour, once released the action pattern continue to completion even when there are change in the surrounding environment. मतलब एक बार यदि ये स्टार्ट हो जाए तो पूरा behaviour कंप्लीट होता है, चाहे भले ही बीच में एनवायरनमेंट चेंज हो जाए, मतलब स्टिमुलस ना रहे। इसे कहते हैं फिक्स्ड एक्शन पैटर्न। जैसे कोई किसी को बोले सिंगिंग करके दिखाओ, तो वो पूरा गाना सुना के ही मानेगा, चाहे बीच में उसे कितना भी रोके कि भाई मान जाओ, लेकिन वो तो पूरा गाना गाएगा। That is known as fixed action pattern. इसके दो क्लासिकल एग्जाम्पल समझते हैं। देखो, grey leg goose egg retrieval behaviour. Grey leg goose का एग रिट्राइवल behaviour, क्या behaviour होता है? पहले तो आप नॉर्मल कंडीशन समझो। नॉर्मल कंडीशन में क्या होता है, ये जो बर्ड है, फीमेल बर्ड है, ये फीमेल बर्ड के दिमाग में एक चीज इम्प्रिंट हो जाती है कि उसके घोंसले में कितने अंडे हैं। ये अपना घोंसला जमीन पे बनाती है और इसके घोंसले में जितने अंडे हैं, जैसे सपोज करो कि ये इसका घोंसला है और इसके घोंसले में चार अंडे हैं, एक यहां है, एक यहां है, एक यहां है, एक यहां है, ऐसे।
अब इसके दिमाग में ये चार अंडों की पिक्चर फिक्स है कि मेरे घोंसले में चार अंडे हैं। किसी दिन अगर एक अंडा किसी कारण से किसी का पैर लग जाए, जब ये फीडिंग के लिए बाहर जाती है और जाते जाते इसके पैर से एक अंडा है वो घोंसले से बाहर निकल गया और यहां आके गिर गया, तो एक बार तो ये कुछ नहीं करेगी। जब ये फीडिंग करके आएगी तो इसे पिक्चर दिखेगी तीन अंडों की, अंडे हैं चार। जब इसे एक अंडा कम मिलेगा तो ये जो इस अंडे की खाली जगह है ना, खाली स्पेस उस अंडे का, वो इसके दिमाग को स्टिमुलेट करेगा कि अब ढूंढो उसे, कहां गया वो चौथा एग। तो ये बाहर सर्चिंग करती है। जब इसे उसका अंडा दिख जाता है तो उसे ये अपने चोंच से पीछे धकेलते धकेलते घोंसले के अंदर लेके आती है। ये तो है इसका नॉर्मल behaviour. अब फिक्स्ड एक्शन पैटर्न कैसे है ये? हमने क्या किया, इसके चार अंडे थे, चार अंडों में से एक अंडे को उठाया और इसके घोंसले के बाहर एक लेट सपोज कि गोल्फ होता है, उसकी बॉल रख दी, गोल्फ वाली बॉल छोटी सी अंडे जैसी दिखती है। तो इसे वो गोल्फ की बॉल है वो अंडा दिखेगी, अंडा लगेगी मतलब। इसके दिमाग में स्टिमुलस कहां से मिला? उस खाली जगह से, जो अंडे की खाली जगह है उससे उसको लगा कि अब मुझे तो पूरा behaviour करना है। तो ये ढूंढेगी और जो भी चीज उसे अंडे के जैसी दिखेगी, जैसे गोल्फ की बॉल है, कोई बल्ब होता है वो है, तो ये उसको भी लुढ़काते लुढ़काते अपने घोंसले में लेके आएगी। That is fixed action pattern. एक और चीज समझते हैं, एक फिश होती है जिसका नाम है three spined stickleback. Three spined stickleback नाम है इसका। इस फिश के अंदर जो मेल्स होते हैं, मेल्स, वो मेल्स क्या करते हैं, ब्रीडिंग सीजन के अंदर अपना एक घोंसला बनाते हैं अच्छा सा, और घोंसला बनाने के बाद में इनका जो बेली पार्ट होता है, स्टमक वाला हिस्सा, वो थोड़ा लाल रंग का हो जाता है। इसका मतलब यह है कि ये मेल अब रिप्रोडक्शन के लिए तैयार है। मेल घोंसला बनाते हैं, बच्चों की प्रोटेक्शन करते हैं और ये फीमेल को स्टिमुलस देते हैं कि रेड बेली है, इसका मतलब वो पूरा रेडी है, घोंसला वगैरह सब बन चुका है, मैटिंग करनी है, अंडे देने हैं और ये ध्यान रखेगा। अब यदि इस मेल के आसपास कोई दूसरा मेल आए जिसकी बेली रेड हो तो इसे गुस्सा आ जाता है।
और ये अग्रेसिव हो जाता है। देखिए नीचे लिखा हुआ है aggressive posture of breeding male stickleback. जब एक ब्रीडिंग मेल के सामने दूसरा ब्रीडिंग मेल आता है तो उसे गुस्सा आता है। ठीक है, चलिए अब इसका क्या उपाय है। हमने एक एक्सपेरिमेंट किया कि हमने मिट्टी के कुछ ऐसे मॉडल बनाए जो फिश नहीं है, बस फिश जैसे दिखते हैं, और उनके बेली पार्ट को रेड कर दिया। जैसे आपको यहां simple models with red underside दिखाई दे रहा है। ये मेल नहीं है, ये मिट्टी के बने हुए फिश जैसे मॉडल हैं। अब यदि हम एक ब्रीडिंग मेल को ऐसे मॉडल्स भी दिखाते हैं तो वो ब्रीडिंग मेल उनकी तरफ आकर्षित होता है और गुस्सा करता है, उनसे लड़ाई करता है, उनके ऊपर अटैक करता है। अगर हम ये मॉडल हटा लें तो भी ये काफी देर तक उस एरिया में घूमता रहेगा और अग्रेसिव behaviour शो करता रहेगा। यानी जो behaviour इसने चालू किया है उसे खत्म होने तक ये कंप्लीट करेगा। ये होता है स्टिकलबैक का एक फिक्स्ड एक्शन पैटर्न। तो ये कुछ इनेट behaviour के एग्जाम्पल्स हैं। अब एक और एग्जाम्पल, स्क्रिल डीप्राइवेशन एक्सपेरिमेंट। आपको क्या करना है, एक बेबी स्क्रिल लेनी है जिसका जन्म अभी अभी हुआ है। ये कोई बेबी स्क्रिल है, इसका जन्म अभी अभी हुआ है। इसे आप डीप्राइवेशन यानी आइसोलेशन में रखेंगे। मतलब छोटी सी स्क्रिल है, इसकी आंखें भी नहीं खुली अभी। आपको इसे ऐसी कंडीशन प्रोवाइड करानी है जो इसे इसके वाइल्ड हैबिटाट में नहीं मिलती हैं। मतलब जैसे ये हार्ड फूड खाती है, नट्स वगैरह खाती है, तो इसको आप लिक्विड डाइट देंगे। स्क्रिल पेड़ पे रहती है, आप इसे पेड़ नहीं दिखाएंगे। स्क्रिल मिट्टी के अंदर रहती है, आप इसे मिट्टी में नहीं रखेंगे, आयरन बॉक्स में रखेंगे। मतलब ये पैदा हुई तब से लेकर जब ये बड़ी हो जाती है तब तक आपको इसे ऐसी कंडीशन देनी है जो उसकी नेचुरल कंडीशन से अलग है। इसका मतलब आपने इसे लर्निंग का कोई चांस नहीं दिया, नो चांस ऑफ लर्निंग।
लर्निंग का कोई चांस नहीं दिया आपने इसको, ठीक है। अब, अब आप जब ये एडल्ट हो जाती है तो इसे आप एक आयरन बॉक्स के अंदर रखिए। ये मान लीजिए आयरन बॉक्स है, और इसे आप पहली बार एक नट दीजिए खाने के लिए, बादाम दे दीजिए, तो ये स्क्विरल उस बादाम को वैसे ही पकड़ती है जैसे इसके बाकी वाइल्ड मेंबर्स पकड़ते हैं। आपने कभी किसी गिलहरी को खाना खाते हुए देखा होगा, जब वो खाना खाती है तो कैसे बैठ जाती है और अपने आगे वाले हाथों से खाने को होल्ड करती है। ये वैसे ही खाने को खाती है जैसे इसके वाइल्ड मेंबर्स खाते हैं। इसका मतलब इसने सीखा नहीं है, ये चीज आती है इसको पहले से। जब इसका खाना थोड़ा बच जाता है तो ये पूरे आयरन बॉक्स में चक्कर लगाती है, फिर एक कॉर्नर में जाती है और इस आयरन बॉक्स को डिग आउट करने की कोशिश करती है, जैसे कि मिट्टी को खोदा जाता है। इनकी आदत होती है कि बचे हुए खाने को ये मिट्टी में दबा देते हैं, वैसे ही ये स्क्विरल अपने बचे हुए खाने को मिट्टी में दबाने की कोशिश करती है। तो ये behaviour इसका इनहेरिटेड behaviour है, ये तो किसी ने नहीं सिखाया इसको। तो ये हो गई अपनी बात किसकी, इनहेरिटेड behaviour स्क्विरल की। अब अपन नेक्स्ट बात करते हैं लर्न behaviour की, कि किस तरीके से लर्न behaviour होते हैं। लर्न behaviour का मतलब होता है कि जब कोई ऑर्गेनिज्म किसी दूसरे ऑर्गेनिज्म को देखकर सीखता है तो उसे लर्न behaviour कहते हैं। इस behaviour के अंदर एक्सपीरियंस की जरूरत होती है। अब ये लर्निंग कई टाइप की होती है। कभी-कभी अच्छी चीज के लिए लर्निंग होती है, कभी-कभी डर होता है उससे लर्निंग होती है। तो ये सारी चीजें हैं, एक एक करके बात कर लेते हैं। जैसे सबसे पहला है habituation. Habituation का मतलब होता है किसी स्टिमुलस के लिए हैबिचुअल हो जाना और उसे रेस्पॉन्ड करना बंद कर देना, उसे कहते हैं habituation. जैसे जब हम किसी सिटी के अंदर जो कबूतर का फीडिंग ग्राउंड होता है, बहुत सारे कबूतर वहाँ पे दाना चुगते हैं, वहाँ जाते हैं, तो आप ये देखिए कि वो कबूतर आपसे डरते नहीं हैं।
आप अपने हाथ में दाना रखो, वो आपके हाथ पे ऊपर ऊपर बैठ जाएंगे, फिर दाना चुगेंगे, फिर उड़ जाएंगे। इसे कहते हैं habituation. वो जो कबूतर है उन्होंने आपकी प्रेजेंस को नेग्लेक्ट करना चालू कर दिया, वो डर नहीं रहे आपसे अब। ये कहलाता है habituation. ऐसा बहुत सारा आपने कई जगह देखा होगा, जैसे इस पिक्चर में दिख रहा है, तो इसे habituation कहते हैं। जब एक एनिमल सीख जाता है कि उसे किसी स्टिमुलस को रेस्पॉन्ड नहीं करना है, not to respond, respond नहीं करना है। नेक्स्ट देखिए, दूसरा लर्निंग behaviour, एसोसिएटिव लर्निंग। जब कोई एनिमल दो अलग-अलग इवेंट्स को कनेक्ट करना सीख ले, इसे कहते हैं एसोसिएटिव लर्निंग। जैसे एक बहुत फेमस एग्जाम्पल है इस डॉग का, आपने ये एग्जाम्पल देखा होगा, आराम से देखिए। ये एक बहुत सिंपल सा एक्सपेरिमेंट है, आपने बचपन में भी पढ़ा होगा। एक डॉग होता है, उसे रोज एक घंटी बजाई जाती है और घंटी बजाने के बाद खाना दिया जाता है। ये चीज जब बार-बार उसके सामने दोहराई जाती है तो उसे ये समझ में आ जाता है कि घंटी बजेगी तो खाना मिलेगा। अब एक दिन उसके सामने घंटी बजाई जाती है लेकिन खाना नहीं दिया जाता, फिर भी उसके मुंह से सलाइवा निकलती है। इसका मतलब उसने घंटी बजने और खाना मिलने दोनों के अंदर कनेक्शन कर लिया। इसे कहते हैं एसोसिएटिव लर्निंग। जब कोई एनिमल दो इवेंट्स के बीच में रिलेशनशिप को सीख ले, इसे कहते हैं एसोसिएटिव लर्निंग। अब यहां एसोसिएटिव लर्निंग के दो टाइप्स हैं। एक तो होता है क्लासिकल कंडीशनिंग। क्लासिकल कंडीशनिंग का मतलब क्या होता है? जब एक behaviour मॉडिफाई हो जाता है by the pairing of two stimuli, दो स्टिमुलस से behaviour मॉडिफाई हो जाता है, जैसे ये डॉग वाला ही है। और दूसरा ऑपरेंट कंडीशनिंग। ऑपरेंट कंडीशनिंग का मतलब होता है कि जब एक ऑर्गेनिज्म किसी रिवॉर्ड या किसी डर से कोई behaviour सीखे, जैसे माना जाता है कि जो पेट्स होते हैं उनको यदि आप कुछ सिखाना चाहते हो तो आप उन्हें खाने का लालच दो, खाने का लालच दो। जब वो खाने के लालच में सीखेंगे तो उसे कहते हैं ऑपरेंट कंडीशनिंग। या कभी-कभी मार के लालच से भी, जैसे आपने आपके घर में पैरेट है, आप उस पैरेट को अपने पास बुलाना सिखाना चाहते हो, आप उसे खाना दिखाकर ललचाइए, वो आपके पास आएगा, उसे खाना दे दीजिए। अब उसे यह समझ में आ जाएगा कि आपके पास आने से खाना मिलेगा, आप बुलाओगे वो ऑटोमेटिक आएगा। एक दूसरा होता है डर के कारण, आपके घर में डॉग है और जब भी वो भौंकता है तो आप उसे मारते हो, अब आप जैसे ही दिखोगे वो चुप हो जाएगा। इसे कहते हैं operant learning. Next, imprinting. Imprinting का मतलब होता है दिमाग में कोई चीज छप जाना। Imprinting का एग्जाम्पल है। जैसे एक छोटी चीज बताता हूं मैं आपको। आप जब कभी भी किसी नए शहर में जाते हैं तो नए शहर के अंदर आप रास्ते कैसे याद कर पाते होंगे? आप कहीं कोचिंग करने के लिए गए किसी जगह, आप कोचिंग सेंटर और अपने रूम के बीच का जो रास्ता है उसे कैसे याद करेंगे? कि आपके रूम से निकलते ही कोई एक बड़ी सी बिल्डिंग आएगी पर्टिकुलर, उससे राइट लेना है, कोई पेड़ आएगा उससे लेफ्ट लेना है, ऐसा कुछ तो आप लर्न करोगे। इसे कहते हैं imprinting. लैंडमार्क्स लर्न कर लिए। अब इसका एक बहुत पुराना बहुत फेमस एग्जाम्पल निकोलास टिनबर्जन का है। एक डक स्पीसीज होती है जिसे कहते हैं डबलिंग डक। डबलिंग डक। इस डक स्पीसीज की क्या खास बात है? इस डक स्पीसीज की खास बात है कि जो बच्चे होते हैं वो बच्चे अपने पेरेंट्स के पीछे रेलगाड़ी के डिब्बे की तरह चलते हैं। जहां पेरेंट जाएगा वहां ये भी जाएंगे। तो ये इनका एक behaviour है। कैसे होता है ये? जब अंडों की हैचिंग होती है, अंडे टूटते हैं और बच्चे निकलते हैं, तो बच्चे सबसे पहले जिसे देखते हैं अपने आंखों के सामने, उसे वो अपना पेरेंट्स मान लेते हैं और फिर वो पेरेंट जहां जाता है वहीं पे जाते हैं। अब इसका एक फेमस एग्जाम्पल क्या है? निकोलास टिनबर्जन ने कुछ अंडे लिए और इन अंडों को उन्होंने एक बॉक्स में रखा हैचिंग के लिए और उस बॉक्स को एक पर्दे से ढक दिया, ये कोई कपड़ा है उससे ढक दिया। बॉक्स का निचला हिस्सा है वो ऐसे थोड़ा खुला टाइप का सा था, जालियां थी। अब निकोलास टिनबर्जन रोज आते थे और यहां जो अंडों से चूजे निकले उनको फीडिंग कराते थे। और काम की बात यह है कि जब ये फीडिंग कराने आते थे तो ये एक स्पेशल टाइप के जूते पहन के आते थे, स्पेशल पैटर्न के शूज पहन के आते थे। तो हुआ क्या कि जो चूजे हैं उन्होंने कभी भी निकोलास टिनबर्जन की शक्ल नहीं देखी थी। यहां पर जो छोटे-छोटे चूजे रहेंगे उन्होंने अंदर से इन जूतों को देखा।
तो उन चूजों के दिमाग में ये फिट हो गया कि ये जूते ही हमारे पेरेंट्स हैं। फिर निकोलास टिनबर्जन जहां जहां जाते ये इनके पीछे पीछे आते। निकोलास टिनबर्जन है वो स्विमिंग कर रहे हैं तो ये भी उनके साथ स्विमिंग कर रहे हैं। अब निकोलास टिनबर्जन को ये लगा कि हो सकता है ये मेरी शक्ल देखकर ही ऐसा कर रहे हैं, तो जब ये अलग जूते पहनते तब कोई भी बर्ड इनके पीछे नहीं जाता, और वही जूते कोई और भी पहनता तो भी बर्ड उसके पीछे जाते। मतलब जूतों के लिए imprinting हो जाती है। तो ये एक अच्छा एग्जाम्पल है लर्निंग का, imprinting behaviour. Next, observational learning. Observational learning का क्या मतलब होता है? मतलब किसी को करते हुए देखना और उससे सीखना, इसे कहते हैं ऑब्जर्वेशनल लर्निंग। जैसे ये मंकी का एग्जाम्पल है। ये मंकी के जो एडल्ट मेंबर्स हैं वो कोई फूड खाते हैं ना, तो उस फूड को वो पानी से धोते हैं, पहले पानी से साफ करते हैं फिर खाते हैं। छोटे मंकी हैं वो इनको ऐसा करते हुए देखते हैं। जब छोटे मंकी इनको ऐसा करते हुए देखते हैं तो वो भी सीख जाते हैं कि हमको जो फूड मिले उसे पहले पानी से धोना है। अब आप उन्हें साफ फूड भी दोगे ना तो एक बार पहले वो पानी से धोएंगे फिर खाएंगे। इसे कहते हैं ऑब्जर्वेशनल लर्निंग। देखिए क्या लिखा है यहां पे, animals watch what others do when they imitate the behaviour. यानी जब वो behaviour परफॉर्म कर रहे होते हैं तो दूसरे क्या कर रहे हैं उसे वो देखते हैं। लर्निंग, ऑब्जर्वेशनल लर्निंग है वो सेव करती है energy, time, risk, trial and error. क्योंकि जब आप किसी दूसरे को कोई काम करते हुए देखोगे और उसने जो गलती करी उससे उसे नुकसान हुआ, तो आप सीख जाओगे कि आपको वो गलती नहीं करनी है क्योंकि आपको भी नुकसान हो सकता है। इसे ऑब्जर्वेशनल लर्निंग कहते हैं। तो ये लर्निंग का behaviour हो गया। एक और behaviour है एनिमल cognition. ये बड़ा सही वाला और एडवांस लेवल का behaviour है। जब कोई एनिमल चीजों को टूल की तरह इस्तेमाल करना सीख जाए उसे कहते हैं cognition behaviour. जैसे ये चिंपैंजी दिख रहा है, ये चिंपैंजी क्या कर रहा है, इस ट्री के अंदर एक छेद है और इसमें छोटे-छोटे इंसेक्ट्स हैं, तो पहले ये लकड़ी से उन इंसेक्ट्स को बाहर निकाल रहा है, फिर खा जाएगा ये।
आपने वो कहानी सुनी होगी थ्रस्टी क्रो वाली। थ्रस्टी क्रो की कहानी में, और आजकल तो आप इंटरनेट पे देखिए वैसे क्रो भी मिल जाते हैं, एक बॉटल के अंदर अगर पानी का लेवल कम है तो वो क्रो छोटे-छोटे पत्थर को बॉटल में डालते हैं, जिससे पानी का लेवल ऊपर आ जाता है, वो पानी पी लेते हैं। जब कोई एनिमल डिफरेंट चीजों को टूल की तरह यूज करना सीख जाए, जैसे लकड़ी से हनी बी के छाते में हनी निकालना है, लकड़ी से इंसेक्ट्स निकालने हैं, पत्थर डाल के पानी का लेवल ऊपर करना है, ऐसे टाइप के behaviour, तो इन्हें कहते हैं एनिमल cognition. तो ये हुआ हमारे पास में लर्निंग behaviour के बारे में बहुत सारी बातें। आज के लेक्चर में हम इतना ही पढ़ पाएंगे और कल हम इसका दूसरा पार्ट कंप्लीट करेंगे और इसके साथ ये behaviour वाला टॉपिक भी कंप्लीट करेंगे। Thank you so much.